Let's do question number 22 of exercise 5a that is arithmetic progression. Question number 22 is is 184 a term of the AP 371115? यह पूछ रहा है 184 क्या इस AP की term है यह नहीं है? तो चलिए देखते हैं कि है यह नहीं है? पहले हम अपनी AP लिख लेंगे. AP है हमारी 371115. डाश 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 और कुछ नहीं दे रखा. हमें 184 का निकालना है कि क्या यह इस AP का पार्ट है कि नहीं है? तो अगर हम Nth term की value लिखते थे तो हमारा formula आता है A plus N minus 1 into D. और यह Nth term है हमारी 184. 184 equals to A क्या हुआ हमारा? First value that is 3 plus N हमें पता नहीं है और D कितना है हमारा? D है हमारा. देखिए D आ गया. इस 7 में से 3 minus करेंगे. तो 7 minus 3 that is 4 तो 4 आ गया. ओपन करते हैं bracket तो यह आ गया 3 plus 4 N minus 4 तो यह आया 184 4 N 3 plus का है 4 minus का है. तो minus हो जाएंगे आपस में और साइन बड़े वाले कर लग जाएगा. अब 184 plus 1 हो गया है equals to 4 N. Now 185 equals to 4 N. N कितना है? 185 upon 4. 4 4s are 16, 25, 4 6 are 24 and 4 6 are 24. 1 upon 4 यह बच रहा है. इसको 185 upon 4 को हम यह भी लेख सकते हैं. लेकिन ऐसी कोई natural number नहीं होता है. जो N is term आती है वो हमेशा natural number की form में आती है. अब पॉन की form में नहीं आती है. लाइक यह first term है, यह second term है, यह third term है, fourth term है. इन दोनों के बीच की कोई term नहीं आती है. तो हैंस, as N is not a natural number, not a natural number. So, 184 is not a term of this AP answer. Let's do question number 23rd. Question number 23rd is, is minus 150 a term of the AP? 11852 dash dash dash. क्या minus 150 इस AP की term है की नहीं है? वो बताना है. तो सबसे पहले हम अपनी AP लिख लेते हैं, कौन कौन सी दे रखी है? AP दे रखी है, 11852 dash dash dash. अब हमें बताना है, minus 150 इसकी term है की नहीं है? तो हम हमारी nth value का formula क्या होता था? A plus n minus 1 into d. तो यह nth value कितनी दे रखी है हमे? minus 150. A क्या हुआ? 11 और D क्या हुआ? 8 में से 11 minus करेंगे. तो A आ गया हमारा 11 plus N हमें पता नहीं है, D हो गया हमारा 8 में से 11 minus किया. that is, minus का 3 आ गया. तो यह आ गया minus 3. brackets open करेंगे, तो यह आ गया 11. सबसे पहले अभी brackets नहीं open करेंगे, पहले sign open करेंगे. तो यह आगया, minus 150 equals to 11 minus 3N minus minus plus 3. तो minus 150, 11 plus 까 भी तो 14 दौनों add हो गए, minus 3N. अब minus 150, 14 भी इधार ही आगया, तो minus कह गए, equals to minus 3N, तो minus 164 equals to minus 3N minus minus cancel हुआ तो N की value किती हा गई 164 upon 3 तो 3, 5 is the 15 14, 3, 4 is the 12 and 2 बज़ गया 2 upon 3 फिर सही यह natural number नहीं है जैसे हमने last question में किया था तो as N is not a natural number natural number नहीं आया है क्योंकि हमेशा आप देखेंगे तो यह क्या कहलाती है first term, second term जो N आता है वो हमेशा कोई natural number होता है कोई भी upon में value नहीं होती है so, it is not so, minus 150 is not a term of AP answer सब्सक्वार्णदर्स